Hello everyone, welcome in this channel. इस वीडियो में हम लोग CTET और TET EXAM में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों पर डिस्कशन करेंगे। ये सीरीज़ की पांचवी वीडियो है और आप बाकी सारी वीडियोस को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाकर देख सकते हैं। ये सवाल आपसे चौथी वीडियो में पूछा गया था कि कौन सा ज्वालामुखी पर्वत है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, किलिमंजारो। किलिमंजारो ये कहाँ पर स्थित है? तंजानिया में स्थित है और ये एक निष्क्रिय ज्वालामुखी पर्वत है। किलिमंजारो दुनिया का सबसे ऊंचा मुक्त खड़ा पर्वत है और ये क्या है? विश्व में, साथ ही ये विश्व का चौथा सबसे बड़ा पर्वत है, जिसका आधार कितना है, जिसकी आधार से ऊंचाई कितनी है? पाँच हज़ार आठ सौ बयासी मीटर है। आज का पहला प्रश्न है, उच्च ज्वार के साथ कपकपी जिसका उपचार सिनकोना पेड़ की छाल से किया जाता है वह है। तो पहला ऑप्शन है आपका चिकन गुनिया, दूसरा ऑप्शन है डेंगू, तीसरा ऑप्शन है मियादी बुखार और चौथा ऑप्शन है मलेरिया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? D, malaria. मलेरिया जो होती है एक प्रोटोजोआ मीन्स प्लाज्मोडियम जनित एक संक्रमित बीमारी है। इसमें तेज बुखार के साथ कपकपी आती है और मलेरिया के उपचार के लिए सिनकोना की छाल का प्रयोग किया जाता है और इसी छाल से मलेरिया की दवाई भी बनाई जाती है। अगला सवाल है, आमतौर पर यह माना जाता है कि रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को किस रंग में देखते हैं और वे हैं, तो किस रंग में देखते हैं? काले और सफ़ेद में देखते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर है? तो आपका आंसर हो जाएगा बी, कर्णम मल्लेश्वरी। ये क्या है? एक अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर हैं। ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। 12 साल से इन्होंने वजन उठाना शुरू कर दिया है और ये 130 किलोग्राम तक का वजन उठाने में सक्षम है। और कर्णम मल्लेश्वरी क्या है? ये ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक को जीतने वाली पहली भारतीय महिला भी हैं। अगला सवाल है, रेटिंग स्केल में कौन सी तकनीकी का उपयोग होता है? तो आंसर हो जाएगा ए, अवलोकन तकनीकी का प्रयोग होता है। अगला प्रश्न है, नीचे दिया गया कौन सा एक समूह जड़ों का है? तो आपका आंसर हो जाएगा बी, गाजर, चुकंदर और मूली। ये क्या है? जड़ों के समूह है। गाजर, चुकंदर, सलजम, मूली, शकरकंद, ये सब क्या होती हैं? मुसला जड़ें होती हैं। हल्दी, आलू, अदरक, जिमीकंद और ऐसे बहुत सारे क्या होते हैं? तनों का रूपांतरण रूप हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के सुझावित प्रकरणों का उप प्रकरण है? तो पहला ऑप्शन है जानवर, दूसरा ऑप्शन है हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, तीसरा ऑप्शन है परिवार और मित्र और चौथा ऑप्शन है भोजन। तो आपका आंसर इसमें क्या हो जाएगा? आपका आंसर हो जाएगा ए, जानवर, क्योंकि जानवर क्या है? एक उप प्रकरण है।
ये क्या है? इसका उपप्रकरण है। पर्यावरण अध्ययन का, का जो पाठ्यक्रम है जानवर, उसका क्या होता है? एक उपप्रकरण है, ना कि प्रकरण। आपसी संबंध, काम और खेल, जानवर और पौधे, ये चारों क्या हैं? परिवार एवं मित्र के उप प्रकरण हैं। तो आपका जो परिवार और मित्र है ये एक प्रकरण है और उसके उप प्रकरण कौन-कौन से हैं? आपसी संबंध, काम और खेल, जानवर और पौधे, ये चारों इसके उप प्रकरण हैं। तो आपके टोटल प्रकरण की बात करें तो कित, कितने हैं? भोजन, पानी, आवास, परिवार एवं मित्र, हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, ये क्या है? पर्यावरण अध्ययन के मुख्य प्रकरण हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्तमान पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के छह मुख्य थीमों में से एक नहीं है? आपको ये बताना है कि थीम का मतलब हो गया प्रकरण नहीं है। कौन सा इसमें प्रकरण नहीं है? पहला ऑप्शन है आवास, दूसरा ऑप्शन है हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, तीसरा ऑप्शन है काम और खेल, और चौथा ऑप्शन है भोजन। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? सी, काम और खेल, क्योंकि ये क्या है? एक उप प्रकरण है। तो टोटल कितने आपके प्रकरण हैं? छह प्रकरण हैं, और कौन-कौन से? पहला है परिवार एवं मित्र, दूसरा है पानी, और फिर यात्रा, भोजन, आवास, हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, ये छह क्या हैं? इसके प्रकरण हैं। काम और खेल क्या था? ये परिवार एवं मित्र का की एक उप थीम थी। उप थीम का मतलब हुआ उप प्रकरण है। अगला सवाल है, नारियल डली हुई किसी भी करी के साथ उबला हुआ टैपियोका निम्नलिखित में से किस क्षेत्र का भोजन है? पहला ऑप्शन है आपका पश्चिम बंगाल, दूसरा ऑप्शन है केरला, तीसरा ऑप्शन है बिहार, चौथा ऑप्शन है तमिलनाडु। तो आंसर क्या हो जाएगा? बी, केरला। अगला प्रश्न है, हमारे देश के मानचित्र में झारखंड कहाँ स्थित है? पहला ऑप्शन है यहाँ पे पश्चिम बंगाल के पूर्व में, उड़ीसा के उत्तर में, और नेक्स्ट ऑप्शन है छत्तीसगढ़ के दक्षिण पूर्व में, और लास्ट ऑप्शन है उत्तर प्रदेश के पश्चिम में। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, उड़ीसा के उत्तर में। इसको समझने के लिए हम लोग मानचित्र को भी देख लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका क्या है, ये झारखंड है, बिहार के नीचे झारखंड है और उसके जस्ट नीचे क्या है, उड़ीसा है। तो आप इसे ध्यान से समझ सकते हैं कि झारखंड उड़ीसा के किस दिशा में है। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में क्या पेट्रोलियम से प्राप्त नहीं होता है? पेट्रोलियम से ना प्राप्त होने वाली चीज़ के नाम बताने हैं। पहला ऑप्शन है मोम, दूसरा ऑप्शन है ग्रीस, तीसरा ऑप्शन है कोयला और चौथा ऑप्शन है डीजल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कोयला, क्योंकि मोम, ग्रीस और डीजल ये तीनों ही किससे प्राप्त होती हैं? पेट्रोलियम गैस, पेट्रोलियम से प्राप्त होती हैं।
अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक करें जिससे आगे आने वाली वीडियोस की आपको अपडेट मिल जाए।
और इस वीडियो में साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।